टॉपिक स्टार्ट हो रहा है। देखो परसेंटेज, एक औसत तो मैंने करा दिया लगभग, देखो उसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन मैंने सॉल्व करा दिए उसमें। अब ये परसेंटेज आज ये नया टॉपिक है, परसेंटेज और अनुपात। एक मेरी बात ध्यान सुनना आप, आपके कोर्स के अंदर मैथमेटिक्स का रोल काफी ज्यादा है। एक तो टॉपिक है प्रतिशत, दूसरा है अनुपात। जिस इंसान को ये दोनों टॉपिक अच्छी तरह से आते हैं या जिनको इन दोनों का पूरा ज्ञान है, उसके लिए मैथमेटिक्स कुछ भी नहीं है। हाँ, जिनको ये कहीं प्रतिशत नहीं आ रहा है, कहीं अनुपात नहीं आ रहा है, फिर उसको आगे जाके दिक्कत आती है, क्योंकि जितने भी सारे टॉपिक है ना परसेंटेज और अनुपात से जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहले अगर गणित को अच्छा करना है, ज्यादा नंबर लेकर आने हैं, प्रतिशत अच्छा कर लो। तो आज मैं जो क्वेश्चन कराने वाला हूँ परसेंटेज के जस्ट बेसिक क्वेश्चन है। क्या है? अरे सबसे इजी सवाल है इस दुनिया के, रियल में वो स्टूडेंट से होता नहीं है। परसेंटेज का मतलब क्या है पता है? अरे परसेंटेज क्या है? इस टॉपिक में ना कोई फॉर्मूला है ना कोई बात। प्रतिशत का मतलब जस्ट इतना है, सौ पर कैलकुलेट करना। किस पर कैलकुलेट करना है? यह है प्रतिशत। इसके अलावा प्रतिशत कुछ भी नहीं है, ना कोई फॉर्मूला ना कोई बात। जैसे औसत में तो बहुत सारा था, राशियों का योग बटा राशियों की संख्या, कभी अलग रूल बन जाता था। यहाँ ऐसा कोई रूल नहीं है। अगर परसेंटेज नहीं आया तो पांच छह टॉपिक नहीं आएंगे। तो स्टार्ट करें परसेंटेज को। तो आज से देख लो, <clears throat> औसत गया जो गया, यहां से आज से ही तैयारी करना चालू करोगे तो आपकी मैथ्स बहुत अच्छी हो जाएगी। तो एटलीस्ट मैं आपको डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन करा दूंगा सॉल्व। दो सौ क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद भी अगर तुम मेहनत नहीं करते हो उसमें फिर मेरी गलती नहीं होगी। आप यूट्यूब पर जाना, किसी के भी चैनल पर किसी के वीडियो में प्रतिशत के सवाल देख लेना। हाँ, नेक्स्ट फ्राइडे तक जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो आपके एग्जाम में आएंगे, यहां से ही आएंगे परसेंटेज से। स्टार्ट करें? लो भाई पहला सवाल क्या कह रहा है? लो भाई पहला सवाल क्या कह रहा है भाई? लो पढ़ लो। परसेंटेज का मतलब सौ, बस और कुछ नहीं है। और आज ये सब बेसिक बेसिक क्वेश्चन है, सारे एग्जाम में आए हुए। ये कह रहा है ए का अस्सी प्रतिशत बी का पचास परसेंट है, ए का अस्सी प्रतिशत बी का पचास परसेंट है। ये क्यों दिया हुआ है? लो देखो इसका क्या मतलब है ये भी देख लो। लो देख लो, देखो अरे पहले नोट कर लो, मतलब नोट का मतलब देख लो।
ए का देखो, का का मतलब इंटू होता है 80 प्रतिशत, जब हटता है नीचे 100 आता है, बस इसका मतलब यही है। बी का 50% है, ये दोनों आपस में क्या है, बराबर। अब देखो 100 से 100 कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये बच गया आठ ए बराबर पांच बी। यहां से आपको समझना है ये क्या बोलना चाह रहा है, ये ये बताना चाह रहा है यहां पर, यहां पर जो ए और बी का अनुपात है, यहां पर जो ए और बी का अनुपात है, ए का मान कितना है अनुपात में 5, कितना है, सामने वाला होता है, बी का मान क्या है, सबसे पहले ये पता करना पड़ेगा। ए और बी का जो अनुपात है 5 8 है, क्या है, इसलिए ये दिया गया था रेशियो में। अनुपात का मतलब तुलना करना। जब ए ने बी से तुलना की, ए कम पड़ गया, ए हुआ 5, बी हो गया 8। सबसे पहले आपको ये निकालना पड़ेगा, यहां तक नोट कर लो फटाफट। देखो क्लास में बैठे हो तो नोट करोगे, बेफालतू देखो हम तो इतना ट्राई कर रहे हैं, यूट्यूब पर भी मैं गौर नहीं कर रहा हूं तुम्हारे लिए, एक्चुअली मैं नीचे उतर गया, अगर मैं ऊपर खड़ा हूं मेरे को पता ही नहीं चलेगा किसको आ रहा है किसको नहीं आ रहा है। और परसेंटेज सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले ए और बी का रेशियो पता किया, ए और बी में 5 8 का रिश्ता है, ए और बी में 5 8 का अनुपात है। बताओ इसमें आप लोगों को दिक्कत आएगी ए और बी का रेशियो पता करने में? अरे दिक्कत आएगी क्या, बोल ही नहीं रहे हो। पहले तो फटाफट नोट कर लो, जितना नोट करोगे ना उतना फायदे में रहोगे। सबके रजिस्टर में सॉल्यूशन होना चाहिए, कोई खाली नहीं बैठा रहेगा क्लास के अंदर। अपनी कॉपी में हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन होना चाहिए। चलो ये नोट कर लिया होगा, कर लिया। तो सबसे पहले हमने ये पता किया ए और बी में रिलेशन क्या है, वहां से मिला था मेरे को अनुपात, क्या मिल गया था। अब क्या बोल रहा है देखो, उसने कहा क्या पता करना है, ये कह रहा है बी जो है, बी बराबर ए का एक्स परसेंट हो तो एक्स का मान ज्ञात करो, find the value of x, x पता करते हैं। उसने मेरे को एक कंडीशन दे दी, क्या कंडीशन दी इसने, ये कंडीशन दी बी इक्वल्स टू ए का, का का मतलब एक्स, का का मतलब इंटू ए का एक्स परसेंट है, कितना परसेंट है, ये मैंने लिख दिया एक्स, प्रतिशत हटाया, नीचे क्या आ गया 100। अब मेरे को बताओ यहाँ बी का मान कितना है भाई, बी का मान कितना है, इसलिए तो है ये दिया था बी का मान 8 है, ए का मान कितना है यहाँ पर, तो ये 5 दे दिया, into x into x upon 100। इधर देखना ये 100 5 से कट गया 20 बार, कितनी बार कट गया, 20 इंटू 8 हो गया 160, कितना हो गया, यही आप लोगों का एक्स था, ये लोग सवाल हो गया।
इतना बेसिक सवाल बच्चों से होता ही नहीं है। परसेंटेज के वो सवाल है जो स्टूडेंट को दिक्कत कर रहा है। बताओ कोई दिक्कत हुई क्या? अरे बी आठ है, ए पांच है, वहां बी की जगह आठ रखा, ए की जगह पांच रखा, तो एक्स की वैल्यू आ गई और कुछ नहीं हुआ। कोई दिक्कत हो तो बोल दो। अरे ये बात समझ में आई, जिसको भी नहीं आया हाथ खड़े कर देना, हाँ शर्मा शर्मी मत करना कि नहीं आया तो नहीं आया, बस आपको आना चाहिए, हर एक को आना चाहिए। यूं नहीं है कि दो तीन को नहीं आया फिर मजा नहीं है पढ़ाने में। अरे नोट कर लिया? पक्का ना? पक्का कर लिया? चलो देखो ये नोट कर लिया ना। अब एग्जाम आए इतना लिखा लिखी मत करना हो, क्योंकि एग्जाम में टाइम मिलता है कम और फिर पेपर छूट जाता है। तो एग्जाम आए तो आप क्या अप्रोच लगा सकते हो, इधर देखो। अब मैं जिसकी मैथमेटिक्स या जो रेगुलर प्रैक्टिस करता है ना, वो इंसान कैसे कर रहा है वो देख लो। मेरे को यहां दे रखा था ए का 80%, कितना परसेंट, बी का 50%। तो आप क्या करो, परसेंटेज से परसेंटेज काटो ना, जीरो से जीरो काटो। ए का बी, ए का मान कितना है पांच, बी का मान कितना है, सीधा निकालो ना। ए पांच है, बी कितना है। फिर मेरे को क्या पूछा उसने, B equals to A into X percent, ये, ये बोल रहा था। ए की जगह मैंने पांच रखा, यहां मेरे को परसेंटेज हटाना पड़ेगा और बी की जगह आठ आ गया, ये बीस आ गया, बीस इंटू आठ कितना हो गया, यही आप लोगों का एक्स था। क्यों एक अपॉन सौ लिख रहे हो? क्योंकि वो सौ से सौ कट रहा है ना, परसेंटेज से परसेंटेज कट रहा है ना। हाँ, परसेंटेज का साइन हटाते हैं तो एक अपॉन सौ होगा, क्या होगा, बस यही है टॉपिक परसेंटेज, और कुछ नहीं है। चलो ये पहला क्वेश्चन तो हो गया, सेकंड पर आना। सेकंड क्या कह रहा है, इंपॉर्टेंट है, कभी वैसे क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो ध्यान रखना। किसी नंबर का, किसी संख्या का 20% कितना है, 120। किसी नंबर का 20% कितना है भाई, वो कह रहा उसी संख्या का 120% क्या होगा। इस तरह के सवाल ध्यान रखना, एग्जाम में काफी आते हैं छोटे मोटे एग्जामों में। अगर ये नहीं आएगा, आज की क्लास नहीं आएगी, कल दिक्कत आएगी। आगे आंसर 720।
ठीक है, देखो क्या करना है। इसने कहा किसी नंबर का, किसी नंबर का 20% क्या है 120। पहले मैं समझा देता हूँ बेसिक तरीके से, फिर हम डायरेक्ट करेंगे। मैं दोनों तरीके देखो, मैंने मान लिया वो नंबर y है, y का 20%, 20% परसेंटेज हटाया 100 आया। Y का 20% किसके बराबर है 120 के। अरे हाँ या ना, ये y का 20% निकाला जो 120 के बराबर आएगा। अब आपको करना क्या है, ये 120 20 से कटेगा सीधा 6 बार। कितनी बार कटेगा? और 100 इंटू 6, तो y की वैल्यू आ गई 600। कितनी आ गई? ये वो नंबर आ गया। अगर आपको बोले वो संख्या कौन सी है, फाइंड द नंबर, तो आंसर 600 होगा। क्या होगा? उसने वो संख्या पूछा ही नहीं, उसने तो बोला उस संख्या का 120% चाहिए। क्या चाहिए? तो उस y का 120% निकालना पड़ेगा। Y है 600, ये तो है संख्या जो मैंने मानी है। अब इसका मैं 120% निकालने जा रहा हूं। 120% कैसे निकलेगा? 120 अपॉन 100। लोगों को परसेंटेज निकालना भी नहीं आता आज, मेरे को पता है। 120 इंटू 6, ये हो गया 720। कितना हो गया? ये है उस नंबर का 120%, और 600 का 120% सीधा 720 होता है। लो आपके सामने सॉल्यूशन। एक तो तरीका ये है, दूसरा तरीका देखना भी मैं बताने जा रहा हूं। एक तरीका ये नोट करो, सारे नोट करो, मैं फिर बोल रहा हूं ना, औसत नहीं आया छोड़ दो, आज से ही चालू कर दो। Y का 20% निकाला तो 120 आया, एक सौ, 120 को 20 से काटा, 6 बार कट गया वो डायरेक्ट, ठीक है, 6 इंटू सौ छह सौ, तो संख्या वो नंबर है 600। और 600 का 120% कैसे निकला आपके सामने, परसेंटेज कैसे निकालते पता है ना, 600 इंटू बीस, एक सौ बीस अपॉन सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, एक सौ बीस इंटू छह सात सौ बीस। देखो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो है तो कुछ भी नहीं, बट करने के तरीके है ना अलग अलग होते हैं। देखो कभी भी ऐसा क्वेश्चन एग्जाम आए तो आपको करना कैसे, ऐसे करना। देखो सीधा एक लाइन में आंसर आएगा। देखो यहां मेरी दूसरी अप्रोच देखना, मैं वो संख्या निकालने जा रहा हूं, अगर वो बोले संख्या निकालो तो कैसे निकलेगी। सवाल क्या कह रहा है, किसी संख्या का 120% 120 है, मैंने लिखा यहां 120। अरे 120 क्या है, 120 उस नंबर का कितना परसेंट है, 20%। कितना परसेंट है? और संख्या निकालना है तो 100 से गुणा करोगे, अगर संख्या निकालना है 100 से गुणा करोगे, ये आपका वो संख्या आ जाएगा। संख्या आ गई 600। कितनी आ गई देख लो, काटा साटी कर लो, देख लो।
ये तो एक लाइन में कर लिया, क्यों मैं दो स्टेप लिख रहा हूं? अगर उसने बोला फाइंड द नंबर, संख्या निकालना है, 100 से गुणा करना पड़ेगा। उसने संख्या निकालने को नहीं बोला था, उसने बोला था उस संख्या का इतना परसेंट निकालो। तो देखो आपकी अप्रोच, उस संख्या का मेरे को निकालना है 120%, तो कैसे करेंगे? अब क्वेश्चन को कैसे करूंगा कि 120 क्या है, 120 से उस नंबर का कितना परसेंट है, अरे कितना परसेंट है वो नीचे लिख देना। अब क्या चाहिए, क्या डिमांड कर रहा है, अरे वो उसकी लालच क्या है, उसका लालच है 120% निकालो, तो सीधा 120 से गुणा कर दो। लो तुम्हारा आ गया, कैंसिल वैंसिल करो, ये डायरेक्ट 720 आया है। यहां पर दो कॉन्सेप्ट है, अगर पूछता है संख्या तो 100 से गुणा करना पड़ेगा, अगर पूछता है जो भी कि उस संख्या का 120% निकालो तो 120 से गुणा किया। इस चीज को समझ गए तो बहुत सारी चीजें आसान हो जाएगी। फिर रिपीट कर रहा हूं, देखो कैसे लिखा। उसने कहा एक नंबर है उसका 120%, उसका 120 कितना परसेंट है, 20%। अरे 120 क्या है, उस संख्या का कितना परसेंट है, तो नीचे लिख। और क्या डिमांड कर रहा है, वो क्या चाहता क्या है, अरे उस नंबर का क्या चाह रहा है, 120। वो बोलता 60% निकालो तो 60 से गुणा करता, वो कह रहा है 75% निकालो तो मैं 75 से गुणा करता। आंसर आ गया 720। कितना आ गया, आगे भी देखते हैं। लो तो ये करना पागलपन है, वो सीधा वही कर लो। अरे गज्जू तू लो भाई, ये कह रहा है P का P परसेंट, P का P परसेंट कितना है 36। ये P इंटू P का P परसेंट किसके बराबर है, अरे किसके बराबर है, अब P इंटू हो गया P, P स्क्वायर, 36 इंटू 100। अब यहां पर आपको स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा, इसका स्क्वायर रूट 36 इंटू 100 का वर्गमूल निकालना पड़ेगा भाई। जिसको वर्गमूल नहीं आता है ना, जिसको वर्गमूल निकालना नहीं आता है ना, अपने चैनल पर जाना, वर्गमूल पूरा 36 का हो गया 6, 100 का वर्गमूल हो गया 10, P की वैल्यू कितनी हो गई। और एक बात ध्यान रखना, जो मैंने यहाँ चैनल पर टॉपिक करा दिया जैसे वर्गमूल निकालना, सर्वोदय पे जाना, प्लेलिस्ट पे जाना, पूरा वर्गमूल के सात टॉपिक पड़े हैं, वहां वर्गमूल निकालना सीख लेना, वर्ग और वर्गमूल। यहां नहीं सिखाऊंगा वर्ग वर्गमूल, यहां कोर्स में ही नहीं है वर्ग वर्गमूल, और वर्ग वर्गमूल नहीं आएगा दिक्कत करेगा। बताओ क्या दिक्कत थी। P, P का P परसेंट निकाला, P इंटू P बटा सौ बराबर छत्तीस, P स्क्वायर बराबर छत्तीस इंटू सौ, फिर, फिर वर्गमूल लिया उसका, वो स्क्वायर हटेगा तो वर्गमूल आएगा। छत्तीस का छह हो रहा है, सौ का दस हो रहा है, छह इंटू दस साठ, यह है P की वैल्यू।
बताओ इसमें कोई प्रॉब्लम? सिर्फ लिखा है पी का पी परसेंट, पी का पी प्रतिशत है, तो पी इंटू पी बटा सौ के छत्तीस है तो बराबर छत्तीस कर दिया। अब पी सॉल्व करना है, बाकी तो कैलकुलेशन है। पी इंटू पी क्या हो रहा है? पी स्क्वायर। अरे पी इंटू पी क्या होगा? पी स्क्वायर बराबर छत्तीस सौ स्क्वायर। पी का मान पूछा है तो वहां से वो स्क्वायर हटाना पड़ेगा। स्क्वायर हटता है तो दूसरी तरफ स्क्वायर रूट लग जाता है, स्क्वायर रूट लग जाता है। नहीं तो मैंने आपको वीडियो बता दिए ना, सात से आठ वीडियो है वर्ग वर्गमूल के, कर लेना वहां से कैलकुलेशन में। हाँ भाई, ये मेरे लायक ही सवाल नहीं है। ये कह रहा है दो पचास का कितना प्रतिशत है, दो पचास का कितना प्रतिशत है। स्टूडेंट को यहाँ बड़ी तकलीफ हो रही है। जब मैं छोटा बच्चा था फिफ्थ सिक्स क्लास में, मेरे को भी समझ में नहीं आता था कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। ये कह रहा है दो पचास का कितना परसेंट है। अंग्रेजी में लिखा हुआ है two is what percent of fifty, two is what percent of fifty. अरे समझ, चीजें समझ में आ रही है? इधर देखना कहना क्या चाह रहा है। प-, पहली बात कह रहा है ये दो है ना, पचास का कौन सा हिस्सा है ना, गुड। और दूसरी बात अगर समझ में नहीं आए ना, ऊपर कौन आएगा नीचे कौन आएगा, न्यूमरेटर में कौन आएगा डिनोमिनेटर में कौन आएगा, इंसान को ये पता नहीं चलता है। तो एक मेरे टीचर ने एक चीज बताई, जिसके साथ ऑफ लगाए, क्या लगाए, जिसके साथ का लगाए वो नीचे आएगा। मेरे को ये बताया कि कैसे समझ लेता हूं। अब जिनको समझ में नहीं आता है, ऑफ किसके साथ लगा हुआ है, ऑफ किसके साथ है, का किसके साथ लगा हुआ है, अरे का किसके साथ लगा हुआ है, ये बेसिक चीजें मैं फिर रोज रोज नहीं बताऊंगा। पचास के साथ, किसके साथ, एक्चुअली मैं ये कहना चाहता, इसका मतलब पचास नीचे आएगा। प्रतिशत में निकालना इसलिए सौ से गुणा करना है। और ये कह रहा है ये प-, इस, ये पच-, पचास का दो जो है कौन सा हिस्सा है, ये सॉल्व करो। ये दो जो है पचास का चार परसेंट है, कितना परसेंट है, ले हो गया। नोट करने में फटाफट करो, तीस, कम से कम तीस के क्वेश्चन है, सारे के सारे करने हैं। <clears throat> ये तो एम और एन का अनुपात पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? अरे एम और एन का क्या पूछ रहा है? जो मैंने पहला क्वेश्चन कराया ना उसमें हो गया। कैसे हो गया? इधर देख, देख परसेंटेज से परसेंटेज कट गया, जीरो से जीरो कट गया। एम का मान कितना है? अरे एम का मान कितना है? एम का मान एम के सामने वाला होता है। एम, एम के सामने दो लिखा हुआ है, एम दो है, एन के सामने एक लिखा हुआ है, ये एम एन का रेशियो आ गया। ले हो गया, परसेंट से परसेंट कट गया, जीरो से जीरो कट गया। एम के सामने वाला एम होता है और एन के सामने एक लिखा है, एम के सामने दो लिखा है। उसने पूछा था एम एन का रेशियो, एम और एन का अनुपात दो एक होगा। अरे चीजें क्लियर है या नहीं है? अरे कुछ तो बोलो रे। अरे समझ में आई कि नहीं आई? तो बोलो ना, शर्म आ रही है क्या? गणित में पहले ही शर्म की थी तो तुम्हारे क-, माथे फूट रहे हैं। रियलिटी बात है, अगर तुम पांच फिफ्थ क्लास से टीचर को बोलते सर मेरे को समझ में नहीं आया, तो आज आपको मेरे को फेस नहीं करना पड़ता। मेरे को किसी ने गणित थोड़ी सिखाई है, खुद से ही सीखी है। मेरे को तो जरूरत ही नहीं है। मैं ये सोचता हूं इस दुनिया में जितने भी काम है मैं अकेला कर सकता हूं, दूसरे की जरूरत मेरे को नहीं है, ना मैंने ली है। हाँ उसमें जोर लगता है जरूर। आगे चलो, अरे आगे चलो, थोड़े बोल्ड बन जाओ रे। कौन सरकारी नौकरी देगा तुम्हें? अगर मैं तुम्हारा वो हूं ना इंटरव्यू लेने वाला, तुम्हारी बॉडी लैंग्वेज देख के बाहर निकाल दूंगा तो है ही नहीं है गवर्नमेंट नौकरी के लिए। कुछ तो दिखना चाहिए, कुछ मतलब एक्सप्रेसिव होना चाहिए। नहीं आया, हाँ आया, कुछ तो रिएक्ट करो। मुर्दों जैसे तो बैठे रहते हो क्लास में, वो भी मैथमेटिक्स की क्लास में। हाँ अब ब-, ये बताना, ये कह रहा रेशियो दे रखा है पांच चार, क्या दे रखा है? अरे क्या अनुपात दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? ये कह रहा है इसका पर-, परसेंटेज निकालो। तो देखो रेशियो को इधर देखो, चाहे ऐसे लिखूं, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं पांच अपॉन चार, अरे इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। ये कह रहा है इसका परसेंटेज निकालो तो इंटू सौ। किसी भी चीज का प्रतिशत निकालते हैं, सौ से मल्टीपल करते हैं, काटा साटी करोगे सौ, ये पच्चीस बार कटेगा। कितनी बार कटेगा? पच्चीस, सौ चार से पच्चीस बार कटेगा, पच्चीस इंटू पांच हो रहा है एक सौ पच्चीस परसेंट। कितना परसेंट? ये कैलकुलेशन तुम करोगे, काटा साटी मैं क्या करूं, फिर पीडीएफ में क्या दिख जाएगा? कैलकुलेशन तुम्हें आनी चाहिए। सौ में चार का भाग लगाया, पच्चीस बार गया, कितनी बार गया? और पच्चीस इंटू पांच, पच्चीस इंटू पांच एक सौ पच्चीस होता है। यानी पांच चार का जो परसेंटेज निकल रहा है वो एक सौ पच्चीस प्रतिशत है।
अब कभी भी अनुपात का रेशियो निकालना है, रेशियो का मतलब पांच चार, इसको पांच अपॉन चार लिखो, लिख सकते हैं। परसेंटेज में कोई भी चीज बोलना प्रतिशत में बदलो, सौ से मल्टीप्लाई करते हैं। किससे मल्टीपल करते हैं कि भाई परसेंटेज में इसको बताओ तो इंटू सौ कर दो बस। तो नोट करके लिख दो, किसी भी चीज को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा किया जाता है, multiply by hundred. Any value convert in percentage then multiple of hundred. उस चीज को सौ से मल्टीपल कर दो। किसी भी चीज को अगर मैं सौ से मल्टीपल कर रहा हूं तो मैं उसका परसेंटेज पता कर सकता हूं। लो ये हो गया होगा। लो अगला देखो, हाँ अब ये निकाल, ये क्या कह रहा है, नॉर्मल सा क्वेश्चन कह क्या रहा है, इधर देखो, ये कह रहा है दस हजार, दस हजार का कितना परसेंट, कितना परसेंट। पहली बात ध्यान रखना, चीजें नोट करना मेरे जैसे, तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है। आज के बाद तुम है ना जब भी ऐसा देखो इसकी वैल्यू होती है एक अपॉन तीन के बराबर। किसके बराबर बेटा याद कर लेना, याद करेगा फायदे में रहेगा, नहीं तो नुकसान में आ जाएगा। आज के बाद कभी भी तुम आगे मैथ्स की क्लास में तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट देखे, उसकी जगह लिखना है एक अपॉन तीन। क्या लिखना है, बस बात खत्म। ये कुछ फ्रैक्शन वैल्यू आपको याद करना पड़ेगा, कल मैं बताऊंगा। आज सामने दिख गया, जैसे ही मेरे को दिखता है तैतीस से एक बटा तीन परसेंट, इसका मतलब होता है एक अपॉन तीन। क्या होता है, क्या होता है? अब ये एक अपॉन तीन आया, कल के क्लास में बताऊंगा कैसे आया, कैसे आया, ऐसे आया देख। <clears throat> इसको ऐसे मल्टीपल करते हैं, तैतीस इंटू तीन नाइनटी नाइन कितना हो गया? अरे तैतीस इंटू तीन कितना हो रहा है? अरे तैतीस गुणा तीन कितना हो रहा है रे? नाइनटी नाइन, और उसमें एक जोड़ते तो हो गया सौ अपॉन तीन। प्रतिशत का साइन हटाया तो आया एक अपॉन सौ, सौ से सौ कैंसिल आया, क्या आया एक अपॉन, रुक तो सही, पहले ये सीख ले रहे। तू तैतीस से ही सौ करेगा, बटा तीन करेगा, वो लिखेगा। तैतीस से ही एक बटा तीन का मतलब होता है एक तिहाई हिस्सा। कौन सा हिस्सा? एक अपॉन तीन। अब देखो मेरे जैसे इंसान को जब वैल्यू याद है तैतीस से एक बटा तीन का मतलब एक अपॉन तीन, तो फिर मैं क्वेश्चन कैसे करूंगा? देखो फिर मेरे लिए क्वेश्चन आसान हो जाएगा। ये कैसे आया कल पता चलेगा तुम्हें। लो क्या कह रहा था ये, दस हजार का इतना परसेंट निकालना है, ये दस हजार, दस हजार का तैतीस मतलब एक बटा तीन निकालना है, और इसका कौन सा परसेंटेज निकालना है, पॉइंट पंद्रह, पॉइंट पंद्रह परसेंट। ये पॉइंट और हटा दिया, दो जीरो और आ गए, चार जीरो से ये चार जीरो कैंसिल हो गए, पंद्रह अपॉन तीन, पंद्रह अपॉन तीन कितना होता है? ले सॉल्व हो गया, ले पांच आंसर है।
कहां दिक्कत है? वो क्या का का का, मैंने बताया ना, का का मतलब इंटू लिख दो, ऑफ का मतलब ऑफ की जगह पर इंटू लिख दे बस। तो एक चीज तो मैंने आपको याद करा दी, तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट। आज के बाद क्या याद रहेगा? एक अपॉन तीन। क्या याद रहेगा? बस सीधा, नहीं तो तीन टॉपिक चार टॉपिक में दिक्कत आएगी तुम लोगों को। <coughs> हो गया? अरे हाँ या ना? कर लिया पक्का ना? अभी बोला बोल्ड बनो रे। कोई आदमी पूछ रहा है, किसी ने पूछा सर आप Maths रीजनिंग पढ़ाते हो क्या? उसको मेरे बारे में नहीं पता, उसको पता चलता ना कि उसको इस फील्ड में अठारह साल हो गए तो वो मेरे को पूछता नहीं। उसको अगर ये पता होता ना मेरे जैसे हजारों को उसने लगा दिया तो फिर वो कभी पूछता नहीं। अब मैं तुम्हें कुछ पूछ रहा हूं, रिप्लाई मी, इसका मतलब तुम्हारे में तुम्हारी पर्सनैलिटी है ना, उसमें चेंज करना, चेंज लाने के लिए ऐसा कर रहा हूं, मेरे लिए नहीं कर रहा हूं। मेरी पर्सनैलिटी तो बड़ी खतरनाक है रे, नाम ही काफी इनफ, एक नाम बोला काम खत्म। ऐसा अपने आप को बनाओ ना, सारे काम नाम से हो जाए। तुम में कोई है ही नहीं ऐसा, बस बैठे हो, कोई पूछ रहा है, अरे आगे चलो, हाँ बोलो ना, रिप्लाई करो। मम्मी बगल बोलेगी बेटा रोटी खाएगी, मम्मी सोचेगी मेरे जैसा कोई हो कि खाना नहीं खा रहा भेज दो। हम तो ऐसे ही सोचते हैं भाई, रिप्लाई नहीं कर रहे हो। चलो अरे हाँ बातें करो, ये, ये तो मैंने करा चुका हूं, बातें करो बातें करो। एक्स का तीस परसेंट कितना है बेटा? अरे एक्स का तीस परसेंट कितना है? वो कह रहा है एक्स कितना है, यानी वो संख्या कितनी है। अभी तो बताया था वो नंबर, एक सवाल आगे आया था ऐसा कि एक्स का, एक्स का कितना परसेंट, एक्स का तीस परसेंट बहत्तर है, तो एक्स का मान निकालो। ये रहा एक्स, ये जो बहत्तर है एक्स का तीस परसेंट है, वो संख्या निकालनी है तो सौ से मल्टीपल करना है बेटा। ये रहा तेरा जीरो से जीरो काट दिया, बहत्तर कट गया तीन से चौबीस बार, आंसर आ गया दो सौ चालीस। कितना आ गया? अभी तो बताया था बहत्तर क्या है, उसका तीस परसेंट, तो नीचे तीस लिख, बहत्तर अपॉन तीस परसेंटेज में पूछ रहा है, इंटू सौ कर दे, क्योंकि वो संख्या निकालना है, वो संख्या निकालना है, इसलिए मैं सौ से मल्टीपल कर रहा हूं। उसने कहा find the number, find the value of x, x निकालने के लिए मेरे को सौ से मल्टीपल करना पड़ेगा, इसलिए मैंने सौ से मल्टीपल किया। तो एक्स की वैल्यू आ रही है दो सौ चालीस।
हो गया? अरे नोट कर लिया? आगे देखो। अच्छा, मोस्ट इंपॉर्टेंट कर देना ऐसे क्वेश्चन को। मोस्ट पहला सवाल कोई अच्छा आया। देखो हजार लोग मिलेंगे इस दुनिया में, हजार तरीके हैं सवाल करने के, क्योंकि भारत में टैलेंट काफी ज्यादा है, बहुत सारा टैलेंट है इस इंडिया में, हर किसी का तरीका अलग होता है। अगर मैंने इस क्वेश्चन को मेरे जैसे नहीं कराया तो मात खा जाओगे, तो मैं अपने तरीके से ही बताता हूं। और यही क्वेश्चन अनुपात में फिर आएगा, रेशियो में आएगा वापस। तो क्या कह रहा है देखो, अगर ऐसा आगे क्वेश्चन आया मैं तो नहीं कराऊंगा, पहली बात। अब मेरे को देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है पहला सवाल तुम लोगों के लिए भी और जो यूट्यूब पर बैठा उसके लिए भी। बेटा देख ले, फायदे में रहेगा। चलो देखो, सबसे पहले ये बोल रहा है, क्या बोला, बी का कितना प्रतिशत ए के बराबर है, बी का कितना परसेंट ए के बराबर है। सबसे पहले मेरे को ए और बी के बारे में पता कर, करना पड़ेगा, ए और बी की वैल्यू क्या है। जब तक ए के बारे में नहीं पता, बी के बारे में नहीं पता, मैं आगे जा ही नहीं पाऊंगा। तो मेरे को इसने एक इक्वेशन दे दी है, क्या दी इधर देखो। सबसे पहले मैं इसको सॉल्व करता हूं, यहां से देखना मैं कुछ लिख नहीं रहा हूं, इस इक्वेशन को पिक किया, परसेंटेज से परसेंटेज काटा, ये पंद्रह है पांच से कटा तीन बार, और ये पच्चीस है पांच से कटा पांच बार। तो मेरे पास आया ए प्लस बी इंटू तीन, ए माइनस बी इंटू क्या आया पांच, क्या आया हाँ। अब यहां पर मेरे को एक्चुअली में इनकी वैल्यू मिल गई कि A plus B, A plus B कितना है, ए प्लस बी है सामने वाला, ए प्लस बी की वैल्यू कितनी है, अभी बताया था सामने वाला होता है, सामने वाला। A minus B, A minus B, A minus B के सामने क्या लिखा हुआ है, ये डायरेक्ट है ना, दो स्टेप आगे निकल गया मैं। सबसे पहले इस फॉर्मेट में लिख देना, नोट करके लिख दो। यहां से मैं पता करूंगा ए और बी के बारे में। तो कुछ किया नहीं अभी तक, परसेंटेज से परसेंटेज काटा है, पंद्रह और पच्चीस को पांच से काट दिया और कुछ नहीं किया। और यहां से पता किया ए प्लस बी की वैल्यू क्या है, ए प्लस बी का वैल्यू पांच है, A minus, A minus B की वैल्यू तीन है। भैया ने बोला चार, किसने बोला, सही बोला होगा। क्या वो चार क्या, इनकी, इनका चार, व्हाट इज चार, सात, क्या सात क्या, अरे क्या, अच्छा आंसर बता रहा है, सिक्सटी? पता नहीं मेरे को तो आंसर। ए की वैल्यू कितनी आई? ए की वैल्यू चार आई। अच्छा, बी की वैल्यू चार आई। अच्छा, बी की वन, ए की, वेरी गुड वेरी गुड। क्या किया होगा? क्रॉस मल्टीपल किया होगा, है ना, है ना? हाँ, हाँ, वेरी गुड, मेरे को सब पता है, <laughs> ऐसे ही थोड़ी कह रहा हूँ। वेरी गुड, क्या अच्छी, अच्छी बात है। हम ये काम यहाँ नहीं करेंगे। कोई भी गणित जानने वाला काम करता है क्रॉस मल्टीपल, क्या करता है? फिर तुम लोग मेरे पास आए क्यों? मैं ऐसा काम यहाँ नहीं करने वाला, मैं यहाँ क्रॉस मल्टीपल ऐसे करता तो फिर तो अठारह साल में ग्यारह साल एज ए डायरेक्टर कैसे काम करता? गणित और रीजनिंग से ग्यारह साल एज ए डायरेक्टर काम कर लिया मैंने। अरे मैं कोचिंग चलाता था, ठीक है, मेरे नाम से कोचिंग चलती थी। हाँ, नहीं चलती थी। क-, कहाँ पे? वहां पे, वहां पे <laughs> जहां वो फेमस है ना एक शहर, जहां तुम जाते हो ना, एक इधर ने एक इधर, तो इधर इधर। बेटा चल देख, आज के बाद ध्यान रखना, ऐसा इक्वेशन आ जाए A plus B upon A minus B, एक चीज प्लस में और एक चीज क्या है, सीधी वैल्यू निकाल रहा हूं, सीधा वैल्यू निकाल रहा हूं, देखना तो मैडम ने सही बताया था, बट मैं भी देखो निकाल रहा हूं। लो इधर देखो, अरे बेटा देख ले, आंसर आएगा पता ही नहीं लगेगा। मैं पता करने की कोशिश कर रहा हूं ए अपॉन बी, क्या करने की कोशिश कर रहा हूं कि डायरेक्ट ए कितना है बी कितना निकल जाए। कैसे निकाला देखना, ये पांच और तीन, पांच और तीन को जोड़ना, पांच और तीन कितना हो रहा है आठ, पहली बात। अब नीचे क्या लिखना है, इन दोनों का डिफरेंस, पांच और तीन का अंतर कितना है दो। लो मैडम चार एक आ गया, ए की वैल्यू चार है, बी की वैल्यू वन। सीधा क्रॉस मल्टीपल नहीं किया, आपके दो तीन कम से कम तीस सेकंड बचा लिए मैंने। अगर यहां क्रॉस मल्टीपल करते तो दिक्कत आ जाती। A is four, B is one, हो गया, that is componendo dividendo. Class ninth में ये थ्योरम है जो समझाई गई थी। अरे समझ में आ गया, बहुत काम की चीज है ये। A plus B upon A minus B, इसकी वैल्यू दे रखी है पांच अपॉन तीन, और आपको निकालना है ए कितना है और बी कितना है। इसको बोला जाता है कंपोनेंडो डिविडेंडो। कंपोनेंडो डिविडेंडो को हिंदी का मतलब है योगा अंतरा। पहले योग करो, योग, योग का मतलब जोड़ना। तो मैंने क्या किया, पांच प्लस तीन किया आठ, क्या किया, फिर नीचे अंतर पांच माइनस तीन, दोनों को जोड़ा आठ लिखा, दोनों का अंतर लिया दो लिखा, कैंसिल कर दिया चार एक। ए का ए है चार, बी कितना है, ए है चार, बी कितना है भाई, बस ये आ गया ए अपॉन बी। यहां तक ए कितना है बी कितना है निकालना था। अब उसने ये थोड़ी पूछा है, उसने पूछा है बी का कितना प्रतिशत ए के बराबर होगा, बी का कितना परसेंट बी के बराबर होगा। ये मेरे को आंसर दो, पता लगे।
ए बी का कितना परसेंट ए के बराबर? हाँ जी 400। और कोई बताएगा? बस यहाँ देखो सब कुछ क्वेश्चन सॉल्व हो गया, बट क्वेश्चन ये पता नहीं चल रहा मेरे को पूछ क्या रहा है। उसने सिर्फ ये बोला था बी का कितना परसेंट ए के बराबर। अरे ए कितना है, अरे ए कितना है, बी कितना है? ये कह रहा है बी का कितना परसेंट ए के बराबर होगा। अरे बी को ए के बराबर करना है, किसके बराबर करना है? पहले बी और ए को बराबर करो। ए चार है, बी तो बेचारा एक है ना, यानी बी को चार बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? तभी तो ए और बी क्या होंगे? बराबर। तो बी अगर चार हो जाए, क्या हो जाए, तो ये ए और बी बराबर। अब बोल रहा परसेंटेज में, किसी चीज को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए सौ से मल्टीपल करते हैं। किससे मल्टीपल करते हैं? तो चार इंटू सौ कितना हो गया? लो खत्म। बी का कितना परसेंट? बी का चार सौ परसेंट ए के बराबर है, क्योंकि बी एक था, बी एक था और ए चार था, बी को बनाना पड़ेगा चार। क्या बनाना पड़ेगा? तो चार आ गया, प्रतिशत में पूछ रहा है तो चार सौ परसेंट। कितना परसेंट? बस खत्म। तो यहां इस लाइन का क्या मतलब था? बी का कितना प्रतिशत ए के बराबर होगा। ए चार है, बी को भी चार बनाओ, तो चार से गुणा कर दिया। अब प्रतिशत में पूछ रहा है, परसेंटेज में पूछ रहा है, तो चार का मतलब चार सौ परसेंट। कितना परसेंट? तो बी का चार सौ परसेंट ए के बराबर है। किसके बराबर है? देख लो, बता रहा हूं। बी एक है ना, अरे बी एक है कि नहीं है? उसने कहा उसको ए के बराबर करो, तो मैंने क्या किया, बी को चार बनाने के लिए चार से गुणा कर दिया और परसेंटेज पूछ रहा है, सौ से मल्टीपल कर दिया, यानी आ गया चार सौ परसेंट। बी ए का कितना परसेंट है? अरे बी ए का कितना परसेंट है? एक्चुअली में वो ये पूछ रहा था, <clears throat> कंपेयर कर रहा था बी ए का कितना परसेंट हो सकता है। ठीक है, चार सौ का, चार सौ का तुम है ना एक बार वो निकालना परसेंटेज बी के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो कह रहा बी का कितना परसेंटेज में पूछा, बी का कितना परसेंट, बी का कितना, यानी बी को पहले ए के बराबर करना है, बी को पहले ए के बराबर करने के लिए चार से गुणा किया, परसेंटेज में पूछा इंटू सौ कर दिया चार सौ, बस यहाँ पर इतनी सी बात थी और कुछ नहीं थी। तो बट ए और बी की वैल्यू मेरे को पता नहीं लगती ना, तो क्वेश्चन मेरे से हो नहीं पाता। ए फोर है, बी कितना है? अरे बी कितना है? फिर बी को बनाओ ए के बराबर, इंटू सौ कर देना, आंसर आ जाएगा चार सौ। सही है ना? अरे हाँ या ना? अरे पल्ले पड़ी कि नहीं पड़ी बात? लो बढ़िया पड़ी तो अच्छी, गुड, वेरी गुड। अरे ये तो, अरे क्या करूं इसको, ये भी करूं क्या? अरे इसको भी करूं? हाँ भाई क्यों कर, अरे इसको भी सवाल करना पड़ेगा क्या? ले कर लेता हूं, लिख देता हूं, तीन सौ इंटू पच्चीस अपॉन सौ, खुद ही करना, इंटू बीस अपॉन सौ, ले सॉल्व कर दे भाई।
दे भाई आंसर तेरा। ये दो जोरे से दो जोरे उड़ा दे, ये पांच बार कट गया और ये पांच बार कटा, पांच इंटू तीन कितना आया? ऐ- ऐसे सवाल मेरे से मत कराओ, एक बार आ चुका ना ऐसा। हो गया? अरे हो गया क्या? नहीं हुआ? थोड़ा अपने नेचर में एग्रेसिव बन जाओ तभी मैथ समझ में आएगी। ठंडे को मैथ समझ में नहीं आती। जो ठंडा इंसान है ना उसका दिमाग भी ठंडा, ठंडे का मतलब स्लो। और मैथ जैसी चीज को कैलकुलेट करने के लिए इंसान का एग्रेसिव होना जरूरी है। एग्रेसिव से क्या होता है, ब्लड प्रेशर बहुत अच्छा खासा हो जाता है, और जैसे बीपी ऊपर नहीं, अच्छा हो जाता है, दिमाग चलने लगता है, दिमाग तक खून पहुंचता है। क्या पहुंचता है? जब इंसान खून दिमाग तक पहुंचेगा तभी तो इंसान सोचेगा। तभी तो बोल रहा हूं थोड़ा अपने आप को एग्रेसिव करो। क्या करो? हाँ तो, तो चीजें समझ में आ जाएगी। ले भाई कर, अब अगला देख क्या है, बताओ ये कराया कि नहीं कराया? अच्छा पी का पचास परसेंट, क्यू के पच्चीस परसेंट। अरे सवाल नंबर पहला ही, आज का पहला क्वेश्चन यही ऐसा ही था, वहां सिर्फ ए बी लिखा हुआ था। क्या लिखा हुआ था? अगर भरोसा नहीं है ना, देख तुम एक जैसे क्वेश्चन को मैं बार बार कराऊंगा ना, मतलब नहीं है फिर। देख यही है वो, लो उधर देख, वो देख ले। सबसे पहले आपको वैल्यू निकालनी पड़ेगी पी और क्यू की। किसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी? अरे क्या किसकी वैल्यू निकालनी है? मैं कैसे निकाल रहा हूं देख लो, पी और क्यू निकाल रहा हूं। देख भाई सबसे पहले परसेंटेज से परसेंटेज काटा, पच्चीस से पचास दो बार कट गया, इसका मतलब पी कितना है क्यू कितना है। पी की वैल्यू सामने वाली एक, क्यू का मतलब सामने वाला दो। सबसे पहले ये काम करोगे, पी और क्यू की वैल्यू मिल गई एक दो। अब क्या करना, कुछ नहीं करना है। अब कह रहा है पी बराबर क्यू का एक्स परसेंट है, ठीक है। अरे ये कर लिया, अरे बाबा ये नोट कर लिया क्या? कुछ नहीं किया, परसेंटेज से परसेंटेज काटा, पचास को पच्चीस से कट मारा। अब पी के सामने पी का मान, क्यू के सामने क्यू का मान।
अरे बात पता चल गई, आगे तो क्वेश्चन ही हो गया ना। लो देखो, इस इक्वेशन का यूज कर रहा हूं, इसका P कितना है, P का मान एक है, Q कितना है, दो है, इंटू x अपॉन सौ, तो x की वैल्यू आ गई सौ अपॉन दो। कितनी आई? अरे कितनी आई? खत्म सवाल। क्या था? कुछ भी तो नहीं था। अब अगर आगे ऐसा क्वेश्चन आया मैं नहीं करूंगा, ये ध्यान रखना। करो तो बढ़िया, नहीं करो तो और करके चला जाएगा, कोई दूसरा ही करेगा फिर तो। तुम नहीं करोगे तो तुम्हारा दो भाई रिश्तेदारी करेगा, और तो क्या करेगा। हंसी क्यों आई? इसका मतलब तुम समझदार हो क्या हो? एक शो चलता है इंडिया में, है ना, बड़ा पॉपुलर है, उसका बात का मतलब कुछ और ही होता है। क्या होता है? और बेटा वो गजब का पैसा कमा रहा है, वाह रे इंडिया। मतलब वो इंसान भारत की संस्कृति को डैमेज कर रहा है, उसको लोग ज्यादा पसंद कर रहे हैं, हैं? और जो इंडियन संस्कृति को आगे लेकर जाना चाहता है उसको इंडिया वाले लोग पसंद ही नहीं करते। वाह रे इंडियन कल्चर, गजब का कल्चर है इंडिया का। सही, सच सही तो है, पता नहीं मेरे को, मैंने कहा ना मैं किसी को प्रमोट नहीं करता। अरे मेरे को नहीं पता, पूछ मत, तेरे को पता होगा तभी तो डबल मीनिंग वो क्या बोल रहा हूं कि तू क्या समझ रहा है, देख ऐसा आ गया। ये करो भाई, सबसे पहले ए बी कितना है बताना, ए कितना बी कितना है, ए कितना बी कितना निकालो भाई। अरे इतना तो सीख लो, ए कितना बी कितना, बोल पांच एक, ए की वैल्यू पांच है और बी की वैल्यू दो है। देख निकाला, परसेंटेज परसेंटेज जीरो जीरो, ये तुम्हारा ए बी, बी है, बी है दो और ए है पांच। सबसे पहले ये काम करना पड़ेगा, ए का कितना प्रतिशत बी है, ए का कितना परसेंट, यानी परसेंटेज निकालना है। ये क्या पूछ रहा है, ऑफ किसके साथ लगा है, ये पूछना चाहता है बी अपॉन ए इंटू सौ, बस यही पूछना चाह रहा है। ए का कितना प्रतिशत बी है, बी का मान दो है तब ए पांच है इंटू सौ, कितना आया रे, सॉल्व कर दे, चालीस परसेंट आ रहा है। कितना परसेंट आ रहा है? तुमने तो कुछ और ही कहा था।
है चालीस सौ नहीं कहा था किसी ने? किसी ने चालीस कहा था क्या? किसने कहा था चालीस? अच्छा दो ने कहा था। अरे बाबा कह रहा है बी जो है ए का कितना परसेंट है? अभी बताया था ना, जिसके साथ ऑफ का जुड़ा होता है वो नीचे आएगा। क्या आएगा? तो ए को नीचे लिखा, बी आया ऊपर इंटू सौ, बी की वैल्यू दो, ए की वैल्यू पांच इंटू सौ, दो अपॉइंट पांच इंटू सौ चालीस। लैंग्वेज को ढंग से पढ़ो, ध्यान रहेगा, क्योंकि ये समझ में नहीं आती लैंग्वेज क्या कहना चाहता है। उसने बोला, क्या बोला था? ए का कितना परसेंट, ए का, का ए के साथ है, ए नीचे आएगा डिनोमिनेटर में और ए न्यूमरेटर में जाएगा इंटू हंड्रेड। पूछ रहा था बी अपॉन ए, क्या पूछ रहा था? बी अपॉन ए और बी अपॉन ए का परसेंटेज पूछा इंटू सौ, तो दो अपॉन पांच इंटू सौ चालीस परसेंट। ले भाई ये भी करूं क्या मैं? संख्या का अठारह परसेंट पिचहत्तर के बारह परसेंट के बराबर होगा। संख्या का अठारह परसेंट, अच्छा क्वेश्चन है वो। एक नंबर है, मैंने इस नंबर को एन मान लिया, उस नंबर का अठारह परसेंट, ले इधर देख किसके बराबर है? पिचहत्तर के बारह परसेंट के, पिचहत्तर के बारह परसेंट के। ये सॉल्व हो गया, सौ से सौ कैंसिल, एन आया, एन आया तुम्हारा पिचहत्तर इंटू बारह और ये अठारह इसके अपॉन में। सॉल्व कर दो, छह से काट दो, तो ये बारह अठारह छह से कट जाएगा दो तीन, ठीक है। अरे काटना तो आता है, वैसे तो इंसान रोज काटता है, इंसान को ही शब्दों से, किससे? हाँ तो यहाँ काटो ना, यहाँ काटोगे तो सबको बेवकूफ पागल बना दोगे। कटा ये दो तीन, पिछहत्तर तीन पच्चीस, पच्चीस इंटू दो कितना हो गया? पचास, कितना हो गया? हाँ कैल-, कैलकुलेशन आपको करना है। देख भाई बारह को छह से काटा दो बार, अठारह को छह से काटा तीन बार, पिछहत्तर तीन से कट रहा है पिछहत्तर, अ, पच्चीस बार, पच्चीस इंटू दो कितना हो गया? ओहो अल्लो क्या कह रहा है भाई, सबसे नॉर्मल सवाल, रीट लेवल वन का सवाल। <laughs> रेट, अरे सबसे छोटे एग्जाम में बड़े एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, दिक्कत आएगी तुम्हें। क्या बोल रहा था देखो, ये बोल रहा है एक घंटा पैंतालीस मिनट में एक दिन का कितना परसेंट है, एक घंटा पैंतालीस मिनट एक दिन का कितना परसेंट है।
चलो देखो, एक दिन का तो एक घंटा पैंतालीस मिनट। सबसे पहली बात, दोनों चीजों का यूनिट मात्रक होता है ना बराबर, या तो दोनों को मिनट में कन्वर्ट करो या दोनों को घंटे में कन्वर्ट कर दो। तो क्या करना है इधर देखो, इसने कहा एक घंटा पैंतालीस मिनट एक दिन का कितना परसेंट, लो इधर देख लो। तो मैंने क्या किया, एक घंटा पैंतालीस मिनट में कितने मिनट होते हैं, एक घंटा पैंतालीस मिनट में टोटल मिनट कितने, एक घंटा में साठ मिनट, साठ प्लस पैंतालीस कितना हो गया, एक सौ, ठीक है एक सौ पांच। ये एक सौ पांच मिनट। एक दिन में कितने मिनट होते हैं, एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे और एक घंटे में होता है साठ मिनट, तो टोटल मिनट आ गया इंटू सौ। ये सॉल्व कर दो, ये तुम्हारा आंसर। ऊपर एक सौ पांच, तो एक दिन में कितने मिनट होते हैं, एक दिन में मिनट निकाले, एक दिन के अंदर चौबीस घंटे, चौबीस इंटू साठ, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। सॉल्व वॉल्व कर दो, क्या आंसर आ रहा है, सेकंड सेवन पॉइंट टू नाइन वन, ठीक है। हो गया। तो ऐसे परसेंटेज मिनट दोनों को मिनट में बदल दिया, ये आसान था मेरे लिए। नेक्स्ट आएगा, आगे ऐसा क्वेश्चन आएगा, देखते हैं क्या है। अगला देखो, अगला क्वेश्चन तो मैंने करा रखा है। लो भाई क्या बोल रहा है, दो संख्याओं का अंतर उनके योग का पंद्रह परसेंट है, बड़ी और छोटी में रेशियो बताओ। देखो लैंग्वेज में लिखा हुआ है तो क्या कहना चाह रहा है, इधर देखो मैंने तो करा दिया है। दो संख्याओं का अंतर, ये मैंने ले ली पी और क्यू, दो संख्याओं, इनका अंतर पी माइनस क्यू, ये होता है इसका अंतर का मतलब पी माइनस क्यू। दो संख्याओं का अंतर उनके योग का पंद्रह परसेंट, यानी ये कहना चाह रहा है उनके योग का, यानी पी प्लस क्यू, इसका है पंद्रह परसेंट। कितना परसेंट? तो इसको मैंने ऐसे लिखा, ये है इसका मतलब लैंग्वेज में। अब मेरे को बताओ, अगर मैं सौ को इधर लेके आ जाऊं तो तुम्हें ये दिखाई नहीं देगा, सौ पी माइनस क्यू बराबर पंद्रह पी प्लस क्यू, ऐसा ही दिखेगा? अरे हाँ या ना? अरे बोल ही नहीं रहे हो।
ये जो लैंग्वेज में लिखा हुआ था ना, दोनों का अंतर दोनों के टोटल का 15% मैंने तो बस यही लिखा, और क्या लिखा। यहाँ पे मैंने पता किया P प्लस Q की क्या वैल्यू है और P माइनस Q की क्या वैल्यू है। P प्लस Q की वैल्यू सामने वाली होती है 100 है, कितना है, और P माइनस Q की वैल्यू 15 है। कैंसिल वैंसिल किया, बीस अपॉन तीन, अब नहीं कटेगा। इसमें यह मतलब था इस लैंग्वेज का, दोनों का अंतर उनके टोटल का 15%। अरे अब आगे तो तुम्हें पता ही है ना, P कितना Q कितना, P plus Q upon P minus Q, नहीं पता चला? अरे P Q कितना है, भूल गए, बहुत जल्दी भूल जाते हो। ले बेटा देख, तुम्हें क्या तुम्हारी मेमोरी बड़ी गैली है। किस, ये देख वो लिखा A plus B upon A minus B, कैसे निकाला था A अपॉन B? अरे क्या किया था वहां? अरे बेटा वो देख ले यहाँ पर, ये A plus B upon A minus B से A अपॉन B कैसे निकाला था यहाँ? हाँ वो बस मेरे को, मेरे को तो सब पता है, मेरे को मत बताओ। सेम टू सेम यहाँ काम करना है ना, तो कर क्यों नहीं रहे हो? दूसरा करेगा फिर। बेटा यहाँ P कितना है Q कितना निकालो ना, कैसे निकलेगा? एक बार जोड़, एक बार दोनों का अंतर ले ले, आंसर। ये देख P अपॉन Q, एक बार जोड़ा 20 और 3 को जोड़ा कितना आया 23, एक बार 20 और 3 का अंतर लिया 17, 23 17, इसने रेशियो ही तो पूछा है, तो आंसर आएगा 23 रेशियो 17, तेईस अनुपात सत्रह। बहुत जल्दी भूल जाते हो तुम लोग तो, हैं? अरे पता चला कि नहीं चला? अरे पता चला तो ये क्वेश्चन तो कराया हुआ था ना। हाँ वो लैंग्वेज में दे दिया तो प्रॉब्लम आई। अरे कुछ पता चला?
अरे इसका बारे में पता चला है क्या? बोल ही नहीं रहे। अरे नालायक, ऐसे गणित सीख लोगे? समझ में आया नहीं आया? किसको नहीं आया हाथ खड़े करना? मैं उसके पास जाऊंगा, उसको समझाऊंगा बड़े प्रेम से। हाँ बोल, नहीं आया, मैं तेरे पास आ जाता हूँ। बोल बोल, आ गया? अच्छा, इतना डर लग रहा है क्या? पक्का आ गया ना? वाह ठीक। मेमोरी बड़ी वीक है तुम्हारी। क्या है तुम्हारी मेमोरी? बड़ी वीक है। जिसको भूलना है उसको तो भूलते नहीं हो, और जिस चीज को नहीं भूलना है ना उसको भूल जाते हो। वाह रे इंसान। <laughs> सही तो बोल रहा हूँ, गलत कहाँ बोल रहा हूँ? अरे तू अच्छी। अरे मत है, ये इंसान के भेजे के बारे में इंसान कैसे सोचता है उसके बारे में स्टडी कर रखी है, तू मेरे को क्या सिखाएगा? अ, लेकर मेमोरी, इंसान की मेमोरी बड़ी खतरनाक है। अरे ये, अरे मैं करूँ क्या इसको? ये भी कर लूं मैं, सब कुछ मैं ही करूं? पैंसठ किलो दो ग्राम, दो किलो का कितना है? पैंसठ ग्राम, सॉरी पैंसठ ग्राम है, तो दो किलो में कितने ग्राम होते हैं? दो हजार। कितने ग्राम होते हैं? इंटू सौ। ये रहा तेरा आंसर, सॉल्व कर दे, बाकी मैं नहीं करूंगा, तुम्हें ही करना है। हो जाएगा भाई? अरे समझ में आया कि नहीं आया? अरे इस, इसमें क्या समझ में आया? दो ग्राम पैंसठ ग्राम दो किलो का कितना परसेंट है? पैंसठ ऊपर लिखा, दो किलो में होते हैं दो हजार ग्राम इंटू हंड्रेड, बस खत्म। कैलकुलेशन कर दो घर पे ही, कैलकुलेशन तो तुम कर दोगे ना? मत करो करो, क्या आंसर आ रहा है? हो गया? हाँ, ये काटा साटित करो, जब शब्दों से काटते हो तो यहां भी काटो। ये मैं यहां हेल्प नहीं करूंगा, क्योंकि ये तुम्हें हेल्प कर दी तो फिर तुम आगे निकल ही नहीं पाओगे। दो जीरो से दो जीरो उड़ा दिए, पांच से कट मारा तेरह बार, पांच से कट मारा दो बार, तेरह अपॉन पांच, तेरह अपॉन सॉरी तेरह अपॉन तेरह अपॉन क्या आ गया था ये दो, तेरह अपॉन ये था चार, तेरह अपॉन चार का मतलब क्या हो गया? तीन पॉइंट तेरह पॉइंट चार का मतलब क्या होगा? तीन पॉइंट समथिंग। तेरह पॉइंट चार पहला लिखा हुआ है ना, तेरह पॉइंट चार नहीं लिखा हुआ है, तेरह पॉइंट चार, यही तो आंसर है। <coughs> अच्छा, अब मेरे को खुद को नहीं पता ये बोल क्या रहा है, ये क्या कह रहा है। ले भाई देख, कह रहा है आधा दशमलव में, अच्छा सॉरी, एक परसेंट का, एक परसेंट का आधा, यानी पहले एक परसेंट क्या होता है, एक अपॉन सौ, ये कह रहा है इसका आधा, यानी इसका आधा क्या, एक अपॉन दो। इसको, इसको कैसे लिखेंगे? इसको लिखने का आसान तरीका है, एक अपॉन दो को लिख सकता हूं मैं पॉइंट पांच, क्या लिख सकता हूं? पॉइंट पांच अपॉन सौ किसके बराबर होता रे? बस यही है। देखो ये पॉइंट नीचे दो जीरो लोगे तो ये पॉइंट आगे खिसकेगा, तो आगे खिसकेगा एक जीरो दो जीरो, ये रहा आंसर भाई। एक परसेंट का आधा दशमलव ये होता है पॉइंट जीरो जीरो पांच। अब नीचे सौ है, भाग लगाना आना चाहिए, नीचे दो जीरो है, पॉइंट दो जीरो आगे खिसक जाएगा। अरे आधे को लिखा पॉइंट पांच, आधे को क्या लिखा? सही है गलत है? अरे आधे को मैं पॉइंट पांच नहीं लिख सकता, फिर पॉइंट पांच अपॉन सौ, नहीं तो एक में दो सौ का भाग लगा दे। किसका भाग लगा दे? भाग लगाना है तो लगा दे, ये छोटी छोटी बातें हैं। पॉइंट जीरो जीरो पांच क्या आएगा? क्या है ऑप्शन में पड़ा है? ऑप्शन में नहीं पड़ा है? नहीं है? नालायक, वो सीए पढ़ा है ना? नहीं नहीं, तूने कहा, मैंने कहा पॉइंट जीरो जीरो पांच, मैंने कहा कह रहा हूं पॉइंट जीरो जीरो पांच, आंसर ये आ, आगे जीरो लगा ना, क्या फर्क पड़ रहा है? ऑप्शन में नहीं है। ले बेटा देख, तेरी लुगाई देखेगी नहीं तो तेरे को। <laughs> तू तो तेरे को दिखाई नहीं दे रहा है, तेरी लुगाई तेरे को देख लेगी अच्छी तरह से। देख वो क्या सी में क्या लिखा हुआ है, वो तो आएगी थोड़ी रे, अभी नहीं आएगी, टेंशन मत ले, समय आने दे। ये सी नहीं है, पॉइंट जीरो जीरो पांच, आगे जीरो धर देना, आगे जीरो की कोई वैल्यू नहीं है, पीछे जीरो लगा, कहाँ जीरो लगा? संभाग नहीं, संभाग को ही घुमा दिया तुम।
बातों से जीतेगा Rajesh Tak से। ले ऐसा करा दिया था, ऐसा मैं नहीं कराऊंगा। दो घंटे पैंतालीस मिनट एक दिन का कितना प्रतिशत? दो घंटे पैंतालीस मिनट, इसका मतलब टोटल मिनट हो गया एक सौ बीस और पैंतालीस, एक सौ पैंसठ मिनट। एक सौ पैंसठ अपॉन, एक सौ पैंसठ अपॉन एक दिन में कितने मिनट, कैसे बताया था करना? एक सौ पैंसठ ले एक सौ पैंसठ एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे और एक घंटे में होता है साठ मिनट, परसेंटेज में बदलना इंटू सौ कर दे, और ये तुम लोगों का आंसर। जो भी इंसान कांस्टेबल, एसएससी, जीडी छोटे मोटे एग्जाम दे रहे हैं, एयरफोर्स, नेवी, आर्मी, उन सब के लिए इंपॉर्टेंट है और बड़े एग्जाम के लिए भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे क्वेश्चन बड़े एग्जाम में आए हुए हैं, ना कि छोटे एग्जाम में। हाँ जी, अरे बाबा क-, जो भी आंसर आ रहा है कर लेना, कैलकुलेशन मैं नहीं कराऊंगा, इतनी मेरे से होप मत रखो। कैलकुलेशन तुम करोगे काटा साटी। जो भी आ रहा है, कितना आ रहा है? हाँ जी, ग्यारह पॉइंट चार, ठीक है, ग्यारह पॉइंट चार पांच। लो आगे देखो, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं। ये क्या कह रहा है? परसेंटेज में पूछा है, इसका परसेंटेज कितना है? तो देख पहले पॉइंट हटाने पड़ेंगे, पॉइंट हटाए, पॉइंट हटाया, नीचे कितने जीरो आएगा? एक, दो और तीन इंटू सौ। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दिया, एक अपॉन दस, एक अपॉन दस का मतलब पॉइंट एक परसेंट, पॉइंट वन परसेंट नहीं है, पॉइंट वन परसेंट। मैडम कुछ नहीं किया, पॉइंट डेसिमल को रिमूव किया। डेसिमल कितने थे? पॉइंट के बाद कितने डिजिट लिखे हुए हैं बेटा? तीन लिखे हुए ना, एक दो तीन। तुम्हें इतना ही पता नहीं, पॉइंट के बाद कितने डिजिट है? जीरो जीरो वन, तो तीन हुए ना, तो नीचे तीन जीरो आएंगे।
और इसने कहा इसको परसेंटेज में बदलो, तो इंटू सौ किया। इतनी सी बात समझ में नहीं आई? सबसे पहले पॉइंट को हटाना है, किसको हटाना है? डेसिमल को रिमूव करो। तो पॉइंट के बाद जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक का मतलब तीन, तीन नीचे जीरो आएंगे, तो ये आ गया एक अपॉन हजार। ये कह रहा है एक अपॉन हजार को सौ से मल्टीपल करो। किससे मल्टीपल करो? मतलब परसेंटेज में बदलना, सौ से गुणा करूंगा ना, सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दिया, एक अपॉन दस। अरे एक अपॉन दस का मतलब क्या होता है? एक अपॉन दस का मतलब होता है पॉइंट वन। क्या होता है? पॉइंट वन परसेंट, पॉइंट एक प्रतिशत। क्या फेंका, क्या फेंका है? हो गया? अरे हाँ या ना? हाँ, नोट कर लिया? अरे नोट कर लिया क्या? अच्छा है, कर लिया। जिसने कर लिया अच्छी बात है, जिसने नहीं किया और भी अच्छी बात। कोई और करके जाएगा। क्या करके जाएगा? तू नहीं तो कोई तेरा कोई और। तो टाइम पर तू कर ले। क्या कर ले, नहीं तो पछताएगा। तू मत कर, एक बार पता लग जाएगा, कोई और ही करेगा तेरा काम। ले, ये, ये तो मैंने करा दिया ना, नहीं कराया? अरे तीसरा आज का ये ऐसा क्वेश्चन तीन बार आ चुका है। देख बेटा, मैं पहले ही करा चुका हूं। इधर देख, ये परसेंटेज से परसेंटेज काट दिया, अट्ठारह को छह से काटा तीन बार और इसको काटा छह से पांच बार। अब देख मैं क्या लिखने जा रहा हूं, A plus B upon B minus A, एक ही बात है, ऐसा लिखा। ए प्लस बी का मान पांच है, कितना है? बी माइनस ए की वैल्यू है तीन। एक बात का ध्यान रखना, जैसे ये इक्वेशन दे रखी है ना मैंने, अभी आपका टेस्ट हो जाएगा, आपका ज्ञान कितना है। <clears throat> मेरे को ये बता दो, ए और बी में से बड़ा कौन है? मैं इतनी छोटी बात, बट एमएससी वाले को <laughs> बीएससी वाले को सबको नहीं पता है बड़ा कौन है। कैसे पता लगा? ऐसे यहां से पता लगता है। इधर देख, एक्चुअली मैं जो ये बता रहा ना बी माइनस ए, ये माइनस वाली चीज है ना, हमेशा बड़े छोटे को बताती है। आगे कौन लिखा हुआ है? तो बी बड़ा है, छोटा कौन है? अरे बड़ा कौन है और छोटा कौन है? किससे पता लगेगा? इससे पता नहीं लगेगा, इस चीज से पता लगेगा। जो आगे होता है बड़ा, जो पीछे होता है छोटा। तो सबसे पहले मेरे को बी अपॉन ए निकालना पड़ेगा। बी कितना है और ए कितना है, दोनों को जोड़ो, पांच और तीन आठ, और दोनों का अंतर लो, पांच और तीन का अंतर दो। इसका मतलब काटा साटी की बी अपॉन एक आया चार एक, कितना आया?
देखो उसने क्या पूछा, क्या मेरे को ए अपॉन ए बी पूछा है, तो ए तो एक है और बी कितना है चार। गलती मत कर देना, ऑप्शन में चार एक भी है और एक चार भी है, ये गलती हो जाएगी। तो सबसे पहले ये पता किया ए और बी में से बड़ा कौन, बी बड़ा। बी कितना है चार है, ए कितना है वन है। <clears throat> ऑप्शन एक चार देना है ना कि चार एक देना है, जल्दबाजी में गलती करके आ जाता है इंसान। अरे हो गया, बोल ही नहीं रहे हो, हो गया क्या? चलो ठीक है। सबसे अरे क्यों शर्मा शर्मी कर रहे हो? कुछ सीखने के लिए इंसान को अपना हेजिटेशन तोड़ना पड़ता है। हेजिटेशन का मतलब समझ गए? शर्मा शर्मी क्या? हाँ तोड़ दो। आगे चलो, बोल ही नहीं रहे। बैठ, बैठ जाओ क्या? मेरे क्या अपन मजे करते हैं, पंद्रह मिनट है, अपन बातें ठोकते हैं। क्या ठोकते हैं? मेरे से कोई इंसान बोर नहीं होता है। एक बार बात करने बैठ जाओ एक घंटे, सारी जिंदगी मेरे को ही याद करोगे क्या यार वो पागल आदमी का है, उससे बैठकर बातें ठोकते हैं, सबको भूल जाओगे, ये गारंटी मेरी है। आगे चलूं क्या गप्पे ठोके? अच्छा गप्पे करें तो ये सवाल कराते करते गप्पे तो ठोकता हूं मैं तुम लोगों से, और क्या कर रहा हूं। तुम वैसे ही बोर होते हो, घर पे जाओगे टेंशन में, बाहर आओगे टेंशन में, मेरे यहाँ आओगे मेरी क्लास में थोड़े मजे भी करा दूंगा। क्या करा दूंगा? जो चाहिए वो। भाई जरूरत है मेरी यहाँ पर अस्सी का कितना परसेंट बत्तीस है। अस्सी का, का किसके साथ? अस्सी के साथ। अस्सी नीचे आएगा, कहाँ आएगा? ये रहा आंसर, बत्तीस अस्सी सौ, सॉल्व कर दे, ये रहा तेरा आंसर। पहले ही बताया था ऑफ या का जिसके साथ होता है वो नीचे आता है, बाकी चीज ऊपर, यानी बत्तीस अपॉन अस्सी इंटू सौ, ये रहा आंसर। कितना आया? आ, चार, चालीस, ठीक है, चालीस परसेंट। कितना परसेंट? हाँ जो भी हो। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। चलो भाई आगे चलता हूँ, ये तो कर ही लिया होगा।
माथा घूम रहा है। लो आ ये मैं कराऊं, ऐसा कराऊं मैं? अरे ये तो करा दिया ना, नहीं कराया? सबसे पहले पता करो ए और बी कितना है, ए और बी कितना है? क्या सर मेरे को नहीं पता। ए और बी कितना है सर मेरे को नहीं पता। ले ऐसे पता देख बेटा, परसेंटेज से परसेंटेज, जीरो से जीरो, तीन से एक बार, तीन से नौ तीन बार, ये आया तीन ए बेटा एक बी, ए और बी, ए बी आया, ए है एक, बी है तीन, ये ले काम हो गया तमाम। फिर वहाँ वैल्यू पुट करनी है जो इक्वेशन पूछी है। ले बी है तीन, ए है वन इंटू दो, two x, two x upon hundred, सौ दो से कट गया पचास बार, पचास इंटू तीन डेढ़ सौ, दैट इज एक्स। यही तो पूछा था, यही तो पूछा उसने। जल्दी जल्दी नोट कर लो, नोट कर लिया? अरे हाँ या ना? नाम नोट कर लिया पक्का ना? वाह, जो बोल रहे हैं अच्छे लोग हैं, जो नहीं बोल रहे हैं वो नालायक है, मूर्खानंद है। कौन से नंद? हाँ सुनो, रिप्लाई नहीं कर रहे हो, कोई इंसान पूछ रहा है ऐसा, अच्छा मेरे को पागल समझ रहे हो? अरे नोट कर लिया क्या? आगे चलूं? कुछ रिप्लाई नहीं। अरे भाई अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें क्या? चलो चलते हैं। ये तीन बार बोलना पड़ता है तो बात समझ में आ रही है। ले अगला देख, क्या पूछ रहा है? 1206 का एक तिहाई, बार एक तिहाई का मतलब होता है वन थर्ड, तो ये कर लो, लो तुम ही करोगे, मैं तो नहीं करूंगा। 1206 इसका वन थर्ड मतलब एक तिहाई। 134 का कितना परसेंट है? सबसे बार, सबसे पहले इसका वन थर्ड तो निकालना पड़ेगा ना, तो इसको कैंसिल किया, चार जीरो ये चालीस, ये कैंसिल तीन से कर दिया, चार सौ दो, बारह सौ छह का वन थर्ड है चार सौ दो, कितना है? अरे कितना है भाई? ये कट, कटम कटी तुम करोगे। फिर आगे बोला ये जो चार सौ दो है एक सौ चौंतीस का कितना प्रतिशत है? एक सौ चौंतीस का मतलब एक सौ चौंतीस नीचे आएगा, चार सौ दो ऊपर जाएगा, इंटू सौ, ये पूछा है उसने। लो ये सॉल्व कर दो। बारह सौ छह का वन थर्ड चार सौ दो ही आ रहा है ना, सही है गलत है वो? सही तो होगा और क्या होगा। अब इसको कट्टम कट्टी करना, कट्टम कट्टी तीन सौ है कहीं? तीन सौ, तीन सौ परसेंट, कितना परसेंट? तो सबसे पहले बारह सौ छह का आपको निकालना पड़ेगा एक तिहाई, जो आता है चार सौ दो। अब कह रहा है ये चार सौ दो जो है एक सौ चौंतीस का कितना परसेंट है? मैंने कहा था जिसके साथ ऑफ का होता है वो नीचे आता है, डिनोमिनेटर में आएगा, और चार सौ दो न्यूमरेटर में आएगा, मतलब ऊपर, इंटू सौ, थ्री हंड्रेड आ रहा है। कितना आ रहा है? मैं नहीं करूंगा भाई, मैं नहीं करने वाला। हाँ हाँ रुको, मैं नहीं करूंगा और पक्का नहीं करने वाला। ये बेचारा बोल रहा है, ये बोला इसका ये बी के बराबर है, तो बोला ए इंटू एक सौ बीस प्रतिशत जो बराबर है बी इंटू अस्सी परसेंट के। ले कटम कटे की परसेंटेज से परसेंटेज काटा, जीरो से जीरो काटा, चार से दो बार और चार से तीन बार। ए कितना है, बी कितना निकाल दिया, ए दो है, बी तीन है, आगे की राम कहानी तुम खुद करोगे। फिर बोल रहा है बी प्लस ए, बोला B plus A, B plus A, B plus जो ए जोड़ना, तीन प्लस दो कितना हो गया पांच, अपॉन बी माइनस ए, तीन माइनस दो कितना हो गया एक। आंसर है पांच अपॉन ए। क्या है?
हाँ वही पांच अपॉन एक बोल, पांच बोल एक ही बात है। जो भी आज से चालू किया है सैटरडे को सामना करना पड़ेगा टेस्ट के रूप में। टेस्ट में आएंगे ये परसेंटेज के क्वेश्चन जो आज से मैंने चालू किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग करोगे। नेक्स्ट में देखना ए कितना है बी कितना वो बता देना, बाकी मैं कर दूंगा। अगला क्वेश्चन बिल्कुल इसके जैसे ही है, बिल्कुल इसके जैसे। चलो नेक्स्ट देखो, लो सबसे पहले ए और बी की वैल्यू निकाली, ए और बी की वैल्यू निकाली, परसेंटेज से परसेंटेज कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल। ए कितना है बी कितना है। अच्छा इसने ऐसा ए प्लस बी का बीस परसेंट बी का पचास परसेंट ऐसा ऐसा दिया हुआ है क्या? ठीक है भाई, लिखना पड़ेगा फिर तो। लो इधर देखो, ए प्लस बी और इसके साथ आ रहा है दो, कि क्या आ रहा है वहां है पांच बी। अब यहां पर आ गया दो ए प्लस दो बी बराबर पांच बी, बी उधर गया माइनस हुआ तो दो ए बराबर तीन बी। यहां से मेरे को ए और बी की वैल्यू मिल गई है, ए और बी, ए है तीन और बी है दो। बाकी काम तुम खुद कर सकते हो। जो भी उसने पूछा है दो ए माइनस बी, पहले ये नोट कर लो।
हो गया? अरे ए कितना आया था? अरे ए कितना था? तीन। बी कितना है? तो उसने क्या बोला? टू ए। टू ए का मतलब ए का डबल, टू ए, ए का डबल, तो ए का डबल कितना? छह। अरे टू ए का मतलब क्या हो गया? अरे टू ए का मतलब क्या? छह। ए कितना है? तीन, तो टू ए मतलब हो गया छह। पूछा क्या उसने? देखो उसने पूछा क्या, देख लो। Two A minus B, two A का मतलब भाई इसको डबल कर, तीन दूनी छह माइनस दो, नीचे लिखा हुआ है ये सेम चार अपॉन आठ, और चार अपॉन आठ का मतलब आधा, क्या हो जाएगा? हाफ। कुछ क्वेश्चन आपको मैंने होमवर्क के लिए दे दिए, ठीक है। आगे की पिक्चर सारे मैंने करा दिए हैं, तुम करोगे नहीं आए तो मेरे से पूछ लेना। लो आज का काम इतना ही, लगभग तीस क्वेश्चन कर लिए हैं। लो भाई नेक्स्ट, ये आपके लिए देख लो, करा दिया मैंने तो। नेक्स्ट देख लो, करा दिया है। नेक्स्ट देख लो, करा दे, नहीं कराया? हाँ तो ये करके लेके आना। ये अगला, ये नेक्स्ट कहाँ देखो <laughs> इसको देखना अच्छी तरह से करना, और नहीं आए तो पूछ लेना। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वाला। लो भाई आज की सभा यही विसर्जन सुनना। अगर आज के क्वेश्चन तुम्हें नहीं आए फिर परसेंटेज में दिक्कत आएगी। लगभग, लगभग क्या तीस क्वेश्चन करा दिए हैं। कितने? ये जस्ट बेसिक क्वेश्चन थे परसेंटेज के, कल से रियल क्वेश्चन चालू होने वाले हैं। तो अ-, जिस इंसान ने कुछ नहीं किया आज से पढ़ना चालू करेगा ना तो अच्छा रहेगा। आज से कर ले कि मैं परसेंटेज अच्छा करूंगा। हाँ किसी को थोड़ी जल्दबाजी लगी हुई है Maths की, सुनना मेरी बात कि मेरे को Maths को अच्छा करना है। शाम को एक एरिया की क्लास चल रही है, एरिया रेक्टेंगल, कल एक क्लास हुई है, वो भी कर सकता है। शाम को मेंसुरेशन चल रहा है, जिसको जल्दबाजी है वो ऑनलाइन वीडियो देख ले, कर ले, नहीं तो ये अपना परसेंटेज ही संभाल लो। बाकी मिलते हैं भाई कल, टाइम तो हो गया है।